Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग idioms and phrases का पार्ट टेन देखेंगे। इससे आगे के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर अभी भी उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी है तो उसे आप इजीली हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले ईडियम की तरफ। पहला ईडियम है हमारा an olive branch. An olive branch का मतलब होता है शांति निवेदन। मतलब अगर आपका किसी के साथ कोई डिसएग्रीमेंट है, कोई विवाद है, तो उस विवाद को, उस डिसएग्रीमेंट को एंड करने के लिए आप कुछ कदम बढ़ाएं, आप शांति स्थापित करने के लिए कुछ काम करें, उसे ही बोलते हैं एन ऑलिव ब्रांच। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A to make a matter worse, मतलब कि जो परिस्थिति है उसको और भी ज़्यादा खराब कर देना, आग में घी डालने जैसा। Option B is matter of dispute, मतलब झगड़े का कारण, विवाद का कारण। Option C is peace request या फिर पीस ट्रीटी, मतलब शांति निवेदन। Option D is to have bitter enmity, मतलब एकदम कट्टर दुश्मनी होना। तो हमने सारे ऑप्शंस देखे और यहाँ से हमें पता चला कि ये जो हमारा ईडियम है एन ऑलिव ब्रांच, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पीस रिक्वेस्ट और ट्रीटी, यानी शांति निवेदन। होप आपको ये वाला ईडियम क्लियर है। तो आगे चलते हैं अगले ईडियम की तरफ। अगला ईडियम है एट द इलेवेंथ आवर, मतलब एकदम अंतिम घड़ी में, एकदम एन मौके पर, इसे बोलते हैं at the eleventh hour. Options की तरफ चलते हैं। ऑप्शन ए है इन गुड कंडीशन, मतलब बिल्कुल ठीक हालत में या फिर अच्छी हालत में। Option B is to be unable to decide, निर्णय न ले पाना। Option C is in a trouble, मतलब समस्या में होना। And option D is at the last moment, मतलब अंतिम समय में, एकदम लास्ट घड़ी में, एकदम एन मौके पर। तो यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा option D at the last moment. At the eleventh hour का मतलब ये होता है कि कोई भी काम जो कि अंतिम घड़ी में हुआ हो। होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले ईडियम की तरफ। अगला ईडियम है बेयर द ब्रंट ऑफ। देखिए सबसे पहले तो ब्रंट का मीनिंग होता है कोई चोट, कोई घाव, ठीक है। तो यहाँ पे बेयर द ब्रंट ऑफ का मीनिंग होगा कि परिणाम भुगतना। अगर कुछ गलत काम किए हैं अपनी पास्ट लाइफ में, तो उन गलत कामों का परिणाम भुगतना, चोट को सहन करना, ये मीनिंग होगा बेयर द ब्रंट ऑफ का। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। ऑप्शन ए है to be born in a rich family, मतलब बहुत ज़्यादा धनी परिवार में पैदा होना। Option B is to bear the main part of something unpleasant, मतलब परिणाम भुगतना। Option C is bearing all responsibilities, सारी जिम्मेदारियों का भार उठाना। And option D is ready to obey order instantly, मतलब आज्ञा में रहना। तो सभी हमने ऑप्शंस देखे और यहाँ से हमें पता चला कि बेयर द ब्रंट ऑफ ये जो हमारा इडियम है इसका सही आंसर है option B, to bear the main part of something unpleasant. मतलब अगर कुछ गलती की है तो उस गलती का जो भी अनप्लेजेंट पार्ट है, मतलब उसका जो भी आगे परिणाम होगा वो हमें भुगतना पड़ेगा। होप आपको ये इडियम क्लियर है। तो आगे बढ़ते हैं अगले इडियम की तरफ। अगला इडियम है ब्लू ब्लड। ब्लू ब्लड का मतलब है शाही व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जो किसी ऐसे परिवार से आता है जिसका सोसाइटी में बहुत ज़्यादा हाई सोशल रैंक है, ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं ब्लू ब्लड, मतलब बहुत शाही परिवार से जो व्यक्ति आता हो वो। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is unexpected problem, मतलब आकस्मिक विपत्ति। Option B is poor person, मतलब गरीब व्यक्ति। ऑप्शन सी है गवर्नमेंट रिपोर्ट, मतलब सरकारी report. And option D is royal descent, मतलब यही शाही व्यक्ति। तो यहाँ पे हमने सारे ऑप्शंस देखे और यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा ब्लू ब्लड का ऑप्शन डी रॉयल डिसेंट, मतलब शाही व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जो कि ऐसे परिवार से आता हो जिस परिवार की समाज में बहुत ज़्यादा हाई सोशल रैंक हो। होप आपको सारी चीज़ें क्लियर है। तो आगे बढ़ते हैं अगले इडियम की तरफ। अगला इडियम है castles in the air. Castles in the air का मतलब है हवाई किला बनाना, मतलब खुली आंखों से सपना देखना, ऐसी चीज़ों की अपने मन में इच्छा करना जो कभी पूरी ही ना हो सकती हो, ऐसे सपने देखना जो कभी पूरे ही ना हो सकते हों, उसी को बोलते हैं castles in the air. Options की तरफ चलते हैं। ऑप्शन ए है एट अ रैपिड पेस, मतलब बहुत ज़्यादा पेस में, बहुत ज़्यादा स्पीड में। Option B is a right thing in a wrong hand, मतलब कोई चीज़ ऐसे व्यक्ति को देना जो उसका मूल्य ना समझता हो। Option C is day dream या फिर अ होप और desire unlikely to be realised, मतलब खुली आंखों से सपना देखना, दिन में सपना देखना या फिर कुछ ऐसी चीज़ की अपने मन में इच्छा करना जो कि कभी पूरी ही ना हो सकती हो। Option D is to get oneself into trouble, मतलब खुद का नुकसान कर बैठना। तो यहाँ पे हमने सारे ऑप्शंस देखे और यहाँ पे हमें पता चला कि ये जो हमारा इडियम है कैसल्स इन द एयर, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी डे ड्रीम या फिर अ होप और desire unlikely to be realised.
ऐसी इच्छा जो कभी पूरी ना हो सकती हो। होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ idioms डिस्कस किए। आई होप आप सभी को इन सभी idioms के मीनिंग क्लियर होंगे। अगर स्टिल कोई डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके भी देख सकते हैं। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ और जितने भी आपके कॉन्टैक्ट्स हैं उन सभी के साथ। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। कल फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.